नमस्कार, वेदांता के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सबका एक बार फिर स्वागत है। और जैसा कि आपको पता है कि जो mppsc के लिए जो एग्ज़ाम होने वाली है, अपकमिंग जो प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम, उसके लिए हमने एक टेस्ट सीरीज ऑर्गेनाइज की है। उसमें 20 टेस्ट होना है, जिसमें सेकंड टेस्ट जो है वो हमने लास्ट डे में कंडक्ट किया था। तो आज हम उस पेपर को डिस्कस करने वाले हैं। पूरा 100 क्वेश्चन थे, तो हम इसे दो सेगमेंट में डिस्कस करेंगे। आज मैं पार्ट वन में 50 क्वेश्चन डिस्कस करूंगा, then after फिर कल हम इसके जो रेस्ट ऑफ द 50 क्वेश्चंस हैं तो वो हम डिस्कस करेंगे। ठीक, चलिए, मध्य प्रदेश का था ये यूनिट, जो सेकंड यूनिट है, यूनिट नंबर टू जो है, जिसमें मध्य प्रदेश की हिस्ट्री है, उसके कल्चर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं तो वो हमें यहाँ पर डिस्कस करने हैं। ये उसी से रिलेटेड टेस्ट था। तो जिन लोगों ने टेस्ट दिया होगा उनके पास पेपर होगा, और जिन लोगों ने ऑनलाइन टेस्ट दिया होगा तो आप उसमें से देख लीजिएगा, उसका नीचे पेपर का जो प्रिंट है वो दिया होगा, आप उससे टैली कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें कि सिंधिया वंश के निम्नलिखित शासकों में से किसने पानीपत थर्ड युद्ध में भाग लिया था। देखिए, सिंधिया वंश की जो स्थापना है वो 1731 में रानोजी सिंधिया ने की थी। ठीक, ये जो उज्जैन जो था उसके आसपास का जो क्षेत्र था उसे राजधानी बनाकर ये क्षेत्र रानोजी सिंधे को दिया गया था। रानोजी सिंधे के पांच लड़के थे, आपको ध्यान रखना है, जिनमें सबसे बड़े बड़े लड़के थे जयप्पा राव। तो जयप्पा राव नेक्स्ट एम्परर बने थे, जयप्पा राव सिंधे। लेकिन उनकी मृत्यु के बाद 1755 में उनके जो लड़के थे जनकोजी सिंधिया, हालांकि उनकी उम्र काफी कम थी, तो वो शासक बने। इसका मतलब यह है, देख लीजिए आप थोड़ा सा समझिए, आप रानोजी सिंधे के पांच लड़के हैं, पांच लड़के में सबसे बड़े जयप्पा हैं, लेकिन 1761 में जयप्पा के लड़के जनकोजी सिंधे शासक हैं, मतलब सिंधिया शासक हैं। इसके अलावा इनके एक और लड़के थे रानोजी सिंधे के, जिनका नाम था तुकोजी राव। इसके अलावा दत्ताजी राव थे, इसके बाद में महादजी सिंधिया थे और ज्योतिबा राव थे। तो ये पांच लड़के थे। इनमें से होता क्या है कि सत्रह सौ सत्तावन में रघुनाथ राव राघोबा दत्ताजी को लेकर दिल्ली चले जाते हैं, और वहां पर वो जो अहमद शाह अब्दाली का प्रतिनिधि था जिसका नाम था नजीबुद्दौला, तो उसे वहां से मीर बख्शी के पद से वो रिप्ले हटा देते हैं वहां से। तो नजीबुद्दौला चला जाता है अहमद शाह अब्दाली के पास में मदद मांगने के लिए। जो दत्ताजी थे और जो राघोबा थे ये पंजाब में घुस जाते हैं, और पंजाब में अहमद शाह अब्दाली का जो प्रतिनिधि था तैमूर खां, उसे वहां से भगा देते हैं। और यही बड़ा कारण बनता है पानीपत के थर्ड बैटल का, कि जो इन लोगों ने पंजाब से जो जो तैमूर खां था उसका निष्कासन कर दिया था, इससे अहमद शाह अब्दाली गुस्सा हो जाता है।
वहां पर रघुनाथ राव राघोबा वापस आ जाते हैं, लेकिन दत्ताजी शिंदे वहां पर रुक जाते हैं। 1760 में दत्ताजी शिंदे के ऊपर अटैक करता है अब्दाली और लोनी के युद्ध में उन्हें मार देता है। मतलब देखिएगा, अब पांच लड़कों में से दो लड़कों की तो डेथ हो गई, एक तो ये लोनी के युद्ध में मारे गए जो रानू जी के मैं बच्चे बता रहा था, तो जयप्पा राव की तो पहले ही डेथ हो चुकी थी, उनके जो लड़के हैं जनकोजी शिंदे वो अभी एम्परर हैं, जो दत्ताजी हैं, दत्ताजी सिंधिया, उनकी मौत हो जाती है इस अटैक में, लोनी की लड़ाई में। अब तीन लड़के बचते हैं उनके, तो एक है उनके तुकोजी राव शिंदे, एक है जो महादजी शिंदे और तीसरे हैं ज्योतिबा शिंदे। तो ज्योतिबा शिंदे को तो हम साइड कर दें क्योंकि उनका बहुत ज्यादा राजनीतिक दखल नहीं था, लेकिन कहते हैं कि 1761 में जब युद्ध होता है पानीपत का थर्ड, तो सिंधिया डायनेस्टी की तरफ से तीन लोगों ने उसमें पार्टिसिपेट किया था। तो किस किस ने? तो एक तो जनकोजी शिंदे जो खुद एक शासक हैं, क्योंकि वो छोटे थे तो उनके जो रीजेंट बनाए गए थे वो थे तुकोजी शिंदे, तो तुकोजी शिंदे यहां पर जाते हैं और महादजी शिंदे, तो मतलब दो चाचा और एक भतीजा इस युद्ध में पार्टिसिपेट करते हैं। इस युद्ध में मृत्यु हो जाती है, ध्यान रखना, तुकोजी राव की, मतलब बड़े चाचा की, और जनकोजी राव जो एम्परर थे, तो इन दोनों की उसमें मृत्यु हो जाती है। किसी तरह महादजी सिंधिया अपनी जान बचा के भाग जाते हैं, लेकिन आ, उनके पैर में चोट आती है और वो लंगड़े हो जाते हैं। तो कुल मिला के तीन शासकों ने, सिंधिया डायनेस्टी की तरफ से तीन शासक वहां पर कॉन्टेस्ट किए, फाइट की किए हैं पानीपत थर्ड बैटल में। तुकोजी राव सिंधिया, जनकोजी सिंधिया और इसके बाद महादजी सिंधिया, इन दो की डेथ हो गई, ये बच गए थे। बाद में जाके इन्होंने सिंधिया डायनेस्टी को फिर से रीएस्टेब्लिश किया था, इसलिए कई बार हम बोल देते हैं कि महादजी सिंधिया सिंधिया वंश के वास्तविक संस्थापक थे। ठीक, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा केवल दो, तीन एवं चार। एक और चीज मैं आपको बता दूं इस युद्ध के बारे में कि इस युद्ध में नाना फडणवीस ने भी पार्टिसिपेट किया था, वो भी महादजी के साथ भाग गए थे। बाद में जाके सत्रह सौ अठहत्तर से अठारह सौ तक आप देखेंगे तो मराठा राजनीति में नाना फडणवीस का दखल बहुत ज्यादा रहा था। एक बड़ी चीज की नाना फडणवीस को मराठों का मैकियावली कहा जाता है, उन्हें चाणक्य के समान बताया गया था। ठीक है, पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी। सेकंड क्वेश्चन है, किस विदेशी पत्रिका ने टांटिया भील को भारत के रॉबिन हुड के रूप में वर्णित किया है? ये न्यूयॉर्क टाइम्स है। न्यूयॉर्क टाइम्स ने 10 नवंबर अठारह सौ नवासी के 1889 का जो उनका न्यूज़पेपर का एडिशन आया था, तो उसमें ये कहा था कि जो टांटिया भील हैं वो भारत के रॉबिन हुड के जैसे हैं। तो रॉबिन हुड कौन है? रॉबिन हुड एक कैरेक्टर है, एक कैरेक्टर है जो अपने फ्रेंड है, उनकी उनकी फ्रेंड है मैरी मैरी मैम्स जो हैं, तो मैरी मैम्स के साथ मिलकर वो अमीरों को लूटते हैं और गरीबों में बांट देते हैं। तो एक कैरेक्टर है वो, ध्यान रखना, एक चरित्र है और उसी चरित्र के सदृश बताया गया था टांटिया भील को, क्योंकि टांटिया भील अंग्रेज और उनके जितने समर्थक साहूकार जमींदार वगैरह थे तो उन उन्हें लूटते थे और गरीबों में वो क्या कर देते थे, बांट दिया करते थे उस संपत्ति को। तो इसलिए टांटिया भील से टांटिया भील को रॉबिन हुड कहा जाता है। अच्छा, एक चीज और ध्यान रखना जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से कि रॉबिन हुड आर्मी का संबंध किस चीज से यदि पूछा जाए तो रॉबिन हुड आर्मी दिल्ली यूनिवर्सिटी के कुछ छात्रों ने जो नील घोष थे उनके नेतृत्व में एक ग्रुप बनाया है और ये ग्रुप जो जो गरीब बच्चे हैं, जो भूखे सो जाते हैं, तो उनके लिए खाना उपलब्ध कराता है डेली। अब आप कहेंगे इतना सारा खाना आता कहाँ से? तो ये ग्रुप बहुत ज्यादा एक्टिव है, ध्यान रखना। ये केवल इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं मैं, भारत के लगभग सत्तर जो बड़े बड़े शहर हैं उनमें ये ग्रुप एक्टिव है, इनके वॉलंटियर्स हैं बहुत सारे। इसके अलावा बारह कंट्रीज में अब ये ग्रुप चल रहा है और ये ग्रुप जो है, जो जो शादी विवाह होते हैं या पार्टीज होते हैं या होटल्स होते हैं, तो उनमें बाद में जो खाना बच जाता है इनका उनसे कांटेक्ट होता है और इसके बाद ये वहां जाके वो खाना जो बचा हुआ खाना लाते हैं और वो इन बच्चों में बांट देते हैं। देखिए कितना अच्छा काम कर रहे हैं ये लोग, ठीक। तो ये रॉबिनहुड आर्मी के नाम से फेमस है, ठीक। तो ये नील घोष हैं, इसके ध्यान रखना, चेयरमैन जो हैं, जो अध्यक्ष हैं इस संस्था के, एक एनजीओ की तरह काम कर रहा है। मध्य प्रदेश में स्वराज पार्टी 1923 के गठन में किन नेताओं ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? वैसे तो स्वराज पार्टी का गठन चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था और चितरंजन दास इसके अध्यक्ष थे, मोतीलाल नेहरू इसके सचिव थे। जो कांग्रेस की जो राजनीतिक गतिविधियों में पार्टिसिपेशन की जो योजना थी कि चुनाव लड़ने के लिए जो नेता तैयार थे तो उन्हीं को लेकर ये पार्टी बनाई गई थी। कांग्रेस के अंदर थी लेकिन इसका सचिवालय कांग्रेस से बाहर था। ये थोड़ा सा समझने वाली बात है, ये अपन हिस्ट्री में समझेंगे। लेकिन मध्य प्रदेश में जो स्वराज पार्टी की स्थापना है उसे राघवेंद्र राव और बी एस मुंजे ने स्थापित किया था। आपको पता होगा कि 1923 के जो प्रोविंशियल लेजिस्लेशन के इलेक्शन थे उसमें स्वराज पार्टी ने पार्टिसिपेट किया था। उसमें स्वराज पार्टी को मध्य प्रांत, मतलब जो हमारा सेंट्रल प्रोविंस था, हमारा मध्य प्रदेश, तो उसमें बहुमत भी मिला था। लेकिन चूंकि इनकी इनकी जो स्ट्रैटेजी थी, इनकी जो मैनिफेस्टो था, उसमें क्लियर लिखा था कि बहुमत मिलने के बाद भी हम सरकार नहीं बनाएंगे, बल्कि जो पार्लियामेंट्री जो एक्टिविटीज हैं या जो लेजिस्लेटरी एक्टिविटीज हैं उनमें हम नॉन कोऑपरेशन ही फॉलो करेंगे। गांधी जी की जो फिलॉसफी थी उसे फॉलो करेंगे, तो उसके तहत इन्होंने काम किया था। पर हमारे मध्य प्रदेश में इन्हें बहुमत मिला था। राघवेंद्र राव के बारे में आपको पता होगा कि राघवेंद्र राव जो जब सेंट्रल प्रोविंस में कांग्रेस ने पहली बार पार्टिसिपेट किया था और अपनी सरकार बनाई थी, रविशंकर शुक्ल इसके मुख्यमंत्री बने थे, तो राघवेंद्र राव इसके राज्यपाल अपॉइंट किए गए थे। मतलब हमारे जो मध्य प्रांत के पहले राज्यपाल राघवेंद्र राव। तो बी एस मुंजे एक बहुत बड़ा नाम है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। इन्होंने तो जो दक्षिण अफ्रीका में बोअर जो बैटल हुआ था, गांधी जी का भी उसमें इन्वॉल्वमेंट था, उन्होंने काफी सहायता की थी अंग्रेजों की बोअर बैटल में, इसलिए गांधी जी को बोअर पदक भी मिला था। एक और बड़ी चीज कि ये बी एस मुंजे ने भी उसमें पार्टिसिपेट किया था, बोअर गए थे साउथ अफ्रीका में। बड़ी चीज यहाँ पे कि बी एस मुंजे पहले कांग्रेस में थे, लेकिन बाद में उन्होंने कांग्रेस से रिजाइन करके और हिंदू महासभा ज्वाइन कर लिया था। गोलमेज सम्मेलन में भी एक बार गए थे, जो मुंजे हैं, मुंजे के बारे में बोला जाता है कि 1925 में हेडगेवार ने जब आरएसएस की स्थापना की थी, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, तो आरएस जो सॉरी हेडगेवार जी जो हैं वो बीएस मुंजे को ही अपना राजनीतिक गुरु मानते थे, पॉलिटिकल गुरु मानते थे। मुंजे का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है और उस समय ये स्वराज पार्टी की स्थापना से जुड़े थे मध्य प्रदेश में। स्वराज पार्टी भारत की पहली पॉलिटिकल पार्टी थी जिसने 1924 में एक प्रपोजल पास किया था मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में, और उस प्रपोजल में उन्होंने पहली बार संविधान सभा डिमांड की थी। तो ये क्वेश्चन भी आपको ध्यान रखना है कि स्वराज पार्टी पहली पार्टी है जो संविधान सभा की डिमांड कर रही है भारत के लिए। सोहावल नरसंहार किस जिले में हुआ था? 1938 में सतना जिले में जो माजन गांव था, माचन गांव जिसे कहा जाता है या माजन गांव, तो माजन गांव में ये नरसंहार हुआ था। जो वहां की बघेला रियासत है, तो बघेला रियासत के की जो आर्मी थी, सेना, तो उसने वहां पर जो रिबेल्स थे, जो क्रांतिकारी थे या आंदोलनकारी थे, उनके ऊपर गोलियां चलाई थी माजन गांव के पास में। और इस गोलाबारी में जो लाल बुद्ध प्रताप थे, मंदिर पांडे थे या और एक और शायद रामाश्रय गौतम, तो इन तीनों की डेथ हो गई थी। इसे मध्य प्रदेश के स्वतंत्रता संग्राम में सोहावल नरसंहार के नाम से जाना जाता है। तो ये 1938 में हुआ था। कहां पर हुआ था? सतना डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। मध्य प्रदेश में सबसे कम अनुसूचित जनजाति वाले जिले कौन से हैं? नो डाउट कि इनमें देखेंगे हम कि भिंड और मुरैना में अनुसूचित जनजातियों की संख्या काफी कम है, क्योंकि इन जिलों में अनुसूचित जाति जो है वो बहुतायत में पाई जाती है। तो ये भिंड और मुरैना में अनुसूचित जनजाति जो है वो बहुत कम मात्रा में दिखाई देगी। ठीक है, बुंदेलखंड के लोक नृत्य कौन कौन से हैं? मेरे ख्याल से ये बहुत इजी क्वेश्चन था, सभी से बना होगा। जो सैरा है, बधाई जो लोक नृत्य है, और जो ढिमराई है जिसे ढोमराई कहा जाता है, ढिमराई कहलाता है, ये तीनों के तीनों मध्य प्रदेश के हैं। जबकि यहाँ आप देख रहे हैं कि ज्यादातर जो जो लोक नृत्य दिए गए हैं ये मालवा और निमाड़ अंचल के लोक नृत्य हैं। ठीक, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, हरसोल अभिलेख इनमें से किस राजवंश से संबंधित है? मध्य प्रदेश में परमार डायनेस्टी को जानने का, उनके प्रारंभिक इतिहास को जानने का एक महत्वपूर्ण स्रोत है हरसोल अभिलेख। हरसोल अभिलेख अराउंड 948 एडी का है, ध्यान रखिएगा। और ये जो एक राजा हुए हैं सियाक हर्ष, सियाका सेकंड, सियाक सेकंड जिनके लड़के मुंज हुए फिर, तो सियाक सेकंड का है। और सियाक सेकंड के हरसोल अभिलेख से हमें परमार डायनेस्टी के प्रारंभिक इतिहास को जानने में काफी मदद मिलती है। वैसे परमार डायनेस्टी को जानने के लिए साहित्यिक स्रोत तो बहुत सारे हैं, लेकिन यदि अभिलेखों की हम बात करें तो राजा मुंज का उज्जैन जो प्रशस्ति है या उज्जैन अभिलेख, वो अच्छी खासी जानकारी देता है परमारों के बारे में। इसके अलावा राजा भोज का जो बांसवाड़ा अभिलेख है और जो बेतमा अभिलेख है, बेतमा तो इंदौर के पास में ही है, तो ये बेतमा अभिलेख और बांसवाड़ा अभिलेख जो है ये राजा भोज के बारे में अच्छी खासी जानकारी देते हैं। इसके अलावा जो उदयादित्य हुए हैं राजा ये आ, उदयादित्य का एक राजा भोज के ही ये सक्सेसर है। तो जो उदयादित्य हुए हैं तो उदयादित्य का एक उदयगिर उदयपुर अभिलेख है, ध्यान रखना उदयपुर अभिलेख वो अच्छी खासी जानकारी देता है, क्योंकि उदयपुर अभिलेख में ही राजा भोज को कविराज कहा गया है, ठीक। और उदयपुर अभिलेख उदयगिरी जो विदिशा है वहां पर मिलेगा। इसके अलावा जो लक्ष्मी सेन थे एक राजा, ये भी परमार डायनेस्टी के थे, तो उनका एक नागपुर प्रशस्ति है, उससे भी हमें परमार डायनेस्टी के बारे में अच्छी खासी जानकारी मिलती है। परमारों के उदय को लेकर काफी बातें कही गई हैं। परमारों के उदय को जो अग्निकुंड सिद्धांत है उससे भी जोड़ा गया है। और कुछ लोग कहते हैं कि परमार असल में जो वशिष्ठ थे, तो वशिष्ठ ने जो जो वशिष्ठ की गाय चुरा ली थी, कामधेनु गाय थी उनके पास में, जो विश्वामित्र ने चुरा ली थी, तो उन्होंने यज्ञ करके एक एक वॉरियर पैदा किया, एक योद्धा पैदा किया, परमार नाम परमार नाम दिया उसे, और वो फिर विश्वामित्र से वो गाय वापस लेकर आया था। तो अलग अलग कहानियां हैं परमारों के उदय को लेकर, पर परमारों का जो जो वंश है उसका संबंध जो आ, माउंट आबू में यज्ञ किया गया था वशिष्ठ द्वारा, उससे भी जोड़ा गया। जो पृथ्वीराज रासो में चंद्रबरदाई कृत है ये पृथ्वीराज रासो, उसमें मेंशन किया गया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हरसोल अभिलेख किसका है? ये परमार वंश का है। सिया का जो हर्ष सिया का राजा है सेकंड, उससे संबंधित है। लारू काज मेला किस जनजाति से संबंधित है? गौंड जनजाति से। मेरे ख्याल से जब हम गौंड जनजाति पढ़ते हैं तो लारू काज जरूरी पढ़ते हैं। लारू मतलब होता है दूल्हा और काज मतलब होता है अनुष्ठान, मतलब ये कुछ विवाह से संबंधित है। सुअर विवाह का भी कहीं कहीं जिक्र मिलता है, पर नारायण जो है, नारायण की स्तुति में ये किया जाता है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि लारू काज में अंत में सुअर की बलि भी दी जाती है। तो किससे संबंधित है ये? गौंड जनजाति से संबंधित एक त्योहार है। मध्य प्रदेश की जॉन ऑफ आर्क किसे कहा जाता है? रानी लक्ष्मीबाई, इन्हें मध्य प्रदेश की जॉन ऑफ आर्क कहा जाता है। तो पहले तो हमें यह जानना जरूरी है कि जॉन ऑफ आर्क है कौन। असल में चौदह सौ पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास, मतलब मैं बात कर रहा हूं चौदह सौ तीस, चौदह सौ इकतीस के आसपास, तो एक लड़की हुई फ्रांस की, 12-13 साल की जब वो थी तो उन्हें देवदूत घोषित कर दिया गया था, मतलब जो उनका संत हो, संत कहलाते हैं क्रिश्चियनिटी के अंदर, वो डिक्लेयर कर दिया गया था फ्रांस में। अच्छा, फ्रांस पे उस समय कब्जा कर लिया था इंग्लैंड ने, और वो जो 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 जॉन ऑफ आर्क थी तो वो लोगों को मोटिवेट करती थी और वो ये बोलती थी कि मैं ईश्वर का संदेश लेके आई हूं कि हमें फ्रांस को आजाद कराना है इंग्लैंड से। तो उन्होंने जबरदस्त लड़ाइयां लड़ी, फ्रांस के लोगों को मोटिवेट किया इंग्लैंड के अगेंस्ट में। तो इंग्लैंड के कुछ अधिकारियों ने उन्हें जब अरेस्ट किया था तो उन पर डायन होने का आरोप लगाया गया और उन्हें जिंदा जला दिया गया था। अब ये एक ऐसी घटना थी जॉन ऑफ आर्क को जिंदा जलाने की कि बाद में जाके ब्रिटिश जब हिस्ट्री लिखी गई तो ब्रिटिश हिस्ट्री में हमेशा ये कहा जाता है कि उनकी काफी ग्लोरियस हिस्ट्री है और वो कहते हैं कि हमारे एम्पायर में कभी सनसेट नहीं होता था। लेकिन ये जो घटना थी जॉन ऑफ आर्क को जलाने की, इसको लेके ब्रिटेन हमेशा शर्मिंदा रहता है फ्रांस के सामने, क्योंकि ये नैतिक कृत्य तो नहीं माना जाता है, ये कोई इथिकल एक्टिविटी नहीं थी, ध्यान रखना। तो जो मध्य प्रदेश में जब लक्ष्मीबाई को जिस तरीके से उन्हें आ, हम कह रहे हैं कि डिस्ट्रॉन किया गया, उनके राज्य को हड़पा गया, तो वो लगभग सिमिलर है किस किसके जैसा, जॉन ऑफ आर्क के जैसा, इसलिए लक्ष्मीबाई को जॉन ऑफ आर्क कहा जाता है। एक और चीज यहाँ पे फैक्ट याद रखना है आपको कि जो नाइनटीन नाइनटीन में जालियांवाला बाग मैसेकर हुआ, जो घटना हुई थी जालियांवाला बाग की, तो उसकी भी तुलना की जा की गई थी जॉन ऑफ आर्क को जलाए जाने की घटना से, और ये तुलना की थी विंस्टन चर्चिल ने। विंस्टन चर्चिल ने उस घटना को किसके सादृश्य माना था? जॉन ऑफ आर्क को जलाने के सादृश्य। बड़ी अजीब बात है कि वो विंस्टन चर्चिल जो कभी ये कहा करते थे सत्ता में आने के बाद कि मैं ब्रिटिश एम्पायर को छिन्न भिन्न करने के लिए शासक नहीं बना, और जिन्होंने गांधी जी को देशद्रोही फकीर कहा था, वही विंस्टन चर्चिल जालियांवाला बाग हत्याकांड को क्रिटिसाइज कर रहे थे। शायद इसका कारण ये था कि उस समय वो अपोजिशन में बैठे हुए थे। ठीक, मध्य प्रदेश के किस शहर से मशहूर गायक कुमार गंधर्व आते हैं? कुमार गंधर्व जो है वो बहुत बड़ा नाम है शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में, बहुत जबरदस्त गायक हुए हैं कुमार गंधर्व और अपने ध्रुपद गायन के लिए बहुत ज्यादा जाने जाते हैं। कुमार गंधर्व का जन्म तो कर्नाटका में हुआ था, उनका जो वास्तविक नाम था वो शिवपुत्र सीतारमैया या सिद्ध सिद्धसेन था, ध्यान रखना, शिवपुत्र सीतारमैया था उनका वास्तविक नाम। लेकिन संगीत में इतना ज्यादा उनका कमांड था कि बाद में उन्हें कुमार गंधर्व के नाम से जाना गया था। कर्नाटका से वो आके देवास में बस गए थे, ये ध्यान रखना, और देवास ही उनकी कर्मस्थली स्थली रहा। उन्नीस सौ बानवे में उनकी मृत्यु हो जाती है देवास में ही। तो कुमार गंधर्व का संबंध किससे है? देवास से है। ठीक है, टेन के बाद में अपने इलेवन पर चलते हैं। चंद्रशेखर आजाद का जन्म कब और कहां हुआ था? मेरे ख्याल से बनना चाहिए था, बड़ा इजी क्वेश्चन था। चंद्रशेखर आजाद का जो जन्म हुआ था वो 23 जुलाई 1909 को अलीराजपुर में हुआ था। तो कहां पर जन्मे थे चंद्रशेखर आजाद? ये अलीराजपुर में 23 जुलाई को जन्मे थे। नेक्स्ट वन कि उदयगिरी में जो गुफा शिलालेखों पर मूर्तियां बनी हैं वो किस धर्म से संबंधित हैं? उदयगिरी जो है ये विदिशा में है। पहली चीज तो विदिशा के पास में एक प्रागैतिहासिक काल का स्थल है बेसनगर। बेसनगर से थोड़ी ही दूरी पर उदयगिरी की गुफाएं मिलेंगी और उदयगिरी की जो गुफाएं हैं ये इस इन्हें जो है वो नीचागिरी भी कहा है। कालिदास ने तो इनका जो वर्णन किया वो नीचागिरी गुफाओं के रूप में किया है। अच्छा, उदयगिरी की जो गुफाएं उसमें टोटल 20 गुफाएं मिली हैं, जिसमें एक और एक नंबर वाली गुफा और जो 20वें नंबर वाली गुफा है वो जैन धर्म से संबंधित है। यहाँ पे आदिनाथ की एक मूर्ति मिलेगी, तीर्थंकर की मूर्ति बनी हुई है, लेकिन बाकी सभी गुफाओं का संबंध हिंदू धर्म में जो वैष्णव और शैव शाखा है उससे। इसमें जो पांचवें नंबर की गुफा है उसमें विष्णु के प्रसिद्ध वराह अवतार का चित्र है और ऐसा माना जाता है कि ये समुद्रगुप्त के समय का है। ज्यादातर गुफाओं का निर्माण पांचवी शताब्दी के आसपास ही हुआ था। कुछ गुफाएं जो हैं वो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य का एक मंत्री था वीर सेन सैब, सेनापति था वीर सेन सैब, तो वीर सेन सैब द्वारा भी बनाई गई थी। तो उदयगिरी की गुफाओं का संबंध किससे है? तो ये दोनों से है, ये हिंदू धर्म को भी रिप्रेजेंट करती हैं और जैन धर्म को भी। इसका मतलब इसका आंसर क्या होगा? ए एंड बी होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ थर्टीन क्वेश्चन है, यस। तो ये है निम्नलिखित में से किसी पूर्व का सोमनाथ कहा जाता है। भोजपुर मंदिर को पूर्व का सोमनाथ कहा जाता है, ये ध्यान रखना है। भोजपुर मंदिर का जो निर्माण है वो राजा भोज द्वारा कराया गया था और ऐसा माना जाता है कि संभवतः इस मंदिर का जो आदेश दिया गया था निर्माण करने का वो ये था कि अगले दिन सूर्योदय के पहले निर्माण हो जाना चाहिए, पर वो पूरी तरह बन नहीं पाया था, उसका जो गुंबद है वो पूरी तरह नहीं बन पाया और इसे ही भारत का सोमनाथ कहा जाता है। एक और बड़ी विशेषता है सो इस मंदिर की कि जो मंदिर है ये मंदिर भारत का जो आ, सबसे बड़ा शिवलिंग जो है, तो वो मंदिर, इसका जो शिवलिंग है पत्थर का बना हुआ, ये भारत का सबसे बड़ा मंदिर है जिसमें शिवलिंग है, ध्यान रखना, सॉरी सबसे बड़ा शिवलिंग वाला मंदिर है ये, ठीक, पत्थर का शिवलिंग सबसे बड़ा है जो पूर्व का सोमनाथ कहलाता है, भोजपुर मंदिर। मध्य प्रदेश में प्रतिवर्ष अखिल भारतीय शास्त्रीय नृत्य उत्सव कहाँ आयोजित किया जा रहा है? ये अभी चल ही रहा है। भारत में हर साल, ध्यान रखना, हर साल 20 से लेकर 26 फरवरी के बीच में मध्य प्रदेश के खजुराहो में अखिल भारतीय शास्त्रीय नृत्य उत्सव आयोजित किया जाता है। ये मध्य प्रदेश का जो संस्कृति मंत्रालय है, वो जो कला परिषद है उसके सहयोग से ये आयोजन करता है। इस बार अलाउद्दीन खान एकेडमी भी इसमें इन्वॉल्व है इसके आयोजन में। और ये जो महोत्सव है ये 1975 से ऑर्गेनाइज हो रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है, 1975 से ऑर्गेनाइज हो रहा है, मतलब अभी जो चल रहा है वो फोर्टी नाइन्थ नंबर वाला है, इसका मतलब जो नेक्स्ट वाला है अपकमिंग वो पचासवां सम्मेलन होगा। तो ये अभी चल ही रहा है। ये कहाँ पे आयोजित होता है? ये खजुराहो में आयोजित होता है। नेक्स्ट है कि कौन सा गलत सुमेलित है? कलचुरी वंश लक्ष्मीकर्ण। कलचुरी वंश का एक शक्तिशाली राजा हुआ है लक्ष्मीकर्ण। कलचुरी वंश जिसने मध्य प्रदेश में महेश्वर और त्रिपुरी दोनों जगह पर शासन किया था। प्रारंभिक कलचुरी महेश्वर में थे, माहिष्मती कहलाता था उस समय ये, और इसके बाद में त्रिपुरी में जाकर बस गए थे। और इसका एक बेहद शक्तिशाली राजा हुआ है लक्ष्मीकर्ण, जिसे त्रिकलिंगाधिपति का भी कहा गया है। तो इसके बारे में अपन बाद में देखेंगे, शायद एक और क्वेश्चन है इसका लक्ष्मीकर्ण का। तो कलचुरी वंश से संबंधित है लक्ष्मीकर्ण, जो गांगे देव का पुत्र है, ठीक। इसके बाद में चंदेल वंश, तो चंदेल वंश में जयशक्ति, बिल्कुल जयशक्ति को जैजा भी कहा गया है। और जैजा जो ननुक्य चंदेल थे, तो ननुक्य चंदेल का पोता था और इसी के नाम पर इस क्षेत्र को जजाक भुक्ति भी कहा गया। जो बुंदेलखंड रीजन था वो जजाक भुक्ति के नाम से भी जाना गया है। तो जो जो चंदेल वंश है उसमें जय बागपति, जय शक्ति, विजय शक्ति, राहिल, हर्ष, ये बहुत जो इनिशियल एम्परर हैं इसके तो वो हुए हैं, तो ये ऑप्शन भी सही है। परमार वंश में सिया का हर्ष काफी जबरदस्त एम्परर हुआ है सिया का हर्ष, और सिया का हर्ष के ही लड़का था मुंज, तो सियाक हर्ष जो है वो ये भी सही है परमार। फिर गुर्जर प्रतिहार में जय सिंह सिद्धराज, ये रॉन्ग है, ध्यान रखना। जय सिंह सिद्धराज गुर्जर प्रतिहार शासक नहीं था, जय सिंह सिद्धराज एक शक्तिशाली राजा था जो अनहिलवाड़ा के चोलुक्य सोलंकी राजा थे उनमें। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 15 में डी। फिर 16 में भगवान बाहुबली की प्रतिमा कहाँ स्थित है? बाहुबली कौन थे? जो प्रथम तीर्थंकर थे आदिदेव या जिन्हें ऋषभनाथ कहा जाता है, तो ऋषभनाथ के लड़के ही थे भगवान बाहुबली। बाहुबली कोई तीर्थंकर नहीं थे, ऋषभनाथ के दो लड़के थे, भरत चक्रवर्ती और बाहुबली। कुछ लोग ये कहते हैं कि वो भरत चक्रवर्ती के नाम पर ही इस देश का नाम भरत पड़ा है, पर बाहुबली बाद में इन्होंने संन्यास ले लिया था, इन्हें भी कैवल्य की प्राप्ति हुई थी, पर तीर्थंकर में काउंट नहीं होते। इनकी जो भारत में सबसे विशाल मूर्ति है वो श्रावण बेलगोला में है, पर मध्य प्रदेश के इंदौर में भी जो गोमटगिरी है उसमें बाहुबली की एक विशाल मूर्ति स्थापित की गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 16 का आंसर हो जाएगा गोमटगिरी। ठीक है, नेक्स्ट अपन चलते हैं। मध्य प्रदेश की कौन सी जनजाति कबीर पंथी है? पनिका जनजाति। ये सभी जानते हैं कि कबीर जो है वो लहर ताला तालाब जो था, तो लहर तारा तारा तालाब में वो मिले थे एक जुलाहा जाति के नीमा और नीरू को, और उन्होंने ही उसका पालन उनका पालन पोषण किया था। मध्य प्रदेश की जो पनिका जनजाति है, जो स्पेशली सीधी, शहडोल, अनूपपुर वाला जो रीजन है उसमें मिलती है, बुंदेलखंड में भी मिलती है कुछ मात्रा में ये, जैसे पन्ना वाला जो क्षेत्र है या दतिया, यहाँ तक, छतरपुर यहाँ तक भी दिखाई देती है पनिका। पर पनिकाओं के दो वर्ग हैं, दो इसके वर्ग हैं, जिनमें से एक जो है वो कबीरहा वर्ग कहलाता है और दूसरा शक्ति वर्ग कहलाता है। तो जो कबीरहा है वो पूरी तरह से कबीरपंथी जनजाति है, ध्यान रखना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पनिका जनजाति है। ठीक, पनिकाओं के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने दुनिया में सबसे पहले वस्त्र सिले थे, मतलब ये अपने आप को बुनकर मानते हैं, पहले बुनकर दुनिया के। निम्नलिखित में से कौन संविधान निर्माता परिषद का सदस्य रहा था? बालकृष्ण शर्मा नवीन। बालकृष्ण शर्मा नवीन के बारे में ये बोला, इनका जन्म जो है वो शाजापुर का जो सुजालपुर तहसील है, तो सुजालपुर तहसील में भयाना गांव में हुआ था। बड़ी चीज की नवीन के बारे में ये कहा गया है कि यदि उनके ऊपर राजनीति का प्रभाव ना होता तो वो और ज्यादा अच्छे साहित्यकार और कवि होते, उनका साहित्य और समृद्ध होगा। थोड़ा पॉलिटिकल इंपैक्ट था इनके ऊपर, थोड़ा पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व रहते थे, थे ये। जैसे ये संसद के सदस्य भी रहे हैं, ये सांसद भी रहे, इसके अलावा ये संविधान निर्मात्री सभा में सदस्य भी बनाए गए थे, इसके अलावा ये जो राजभाषा परिषद बनी थी उसके भी सदस्य थे। पर बालकृष्ण शर्मा नवीन का जो जो साहित्य है वो काफी समृद्ध है। भारत, मध्य प्रदेश और भारत दोनों की अमूल्य निधि माना जाता है। उनकी जो उर्मिला किताब है या प्राणार्पण किताब है, रश्मि रेखा है, कुमकुम है, सभी ने पढ़ा होगा इनके बारे में। तो ये बहुत अमूल्य धरोहर है भारतीय साहित्य जगत की। ठीक है, next one question number 19, Madhya Pradesh के प्रसिद्ध पशु मेले नागा मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? शैव जो संप्रदाय है उसका एक उपसंप्रदाय है नागा। बहुत सारे उपसंप्रदाय है शैव संप्रदाय के अंदर, तो एक नागा संप्रदाय है और उस नागा संप्रदाय के थर्टी नाइन्थ जो गुरु हुए हैं, उनतालीसवें जो गुरु हुए हैं वो ये क्या नाम था, चतुर्थ चिंतामणि देवाचारी। तो चतुर्थ चिंतामणि देवाचारी को ही क्या कहा जाता है? नागा बाबा। वो नागा बाबा के नाम से फेमस थे, कृष्ण के बहुत जबरदस्त भक्त थे वो भी कहा जाता है, और कृष्ण को सखा की तरह मानते थे, हालांकि थे शैव। तो उन्हीं के सम्मान में प्रतिवर्ष नवंबर दिसंबर में एक मेला भरता है पोरसा में। ये मुरैना के पोरसा में आयोजित किया जाता है। प्रारंभ में जब ये भरता था तो इसमें केवल बंदर बेचे और खरीदे जाते थे, पर अब ये एक महत्वपूर्ण पशु मेला है और इसमें अब जो कुत्ता, गाय, बैल, भैंस वगैरह ये भी बेचे और खरीदे जाते हैं। मध्य प्रदेश सरकार का मध्यांचल प्रशासनिक भवन कहाँ स्थित है? ये दिल्ली में है। दिल्ली में मध्य प्रदेश सरकार के दो बहुत प्रशा-, बहुत अच्छे प्रशासनिक भवन है। मतलब यहाँ के यदि प्रशासनिक अधिकारी दिल्ली जाते होंगे या पॉलिटिशियन कभी दिल्ली जाते हैं तो ये यहीं ठहरते हैं, हालांकि इनका चार्ज लगता है। एक मध्यांचल भवन है और एक मध्य प्रदेश भवन है, तो ये कहाँ पर है? दोनों दिल्ली में है, ध्यान रखना। ठीक, नेक्स्ट वन पर अपन चलते हैं। ढिंगना या पाटनगढ़ चित्रकला एक प्रमुख विशेषता है गोंडों की। एक्चुअली जो गोंड महिलाएं हैं वो अपनी जो कुटिया हो, कुटिया होती है तो उस कुटिया को वो या अपने घरों की दीवारों को वो जो पशु पक्षी हैं, जो फूल वगैरह है, तो इनसे बने चित्रों से सजाती हैं और इसे ही क्या कहा जाता है, इसे ढिंगना चित्रकला कहा जाता है। जो जनगढ़ श्याम है, जनगढ़ सिंह श्याम जो है, जंगढ़ सिंह श्याम, वो इस चित्रकला के बहुत अच्छे चित्रकार हैं। क्योंकि इस चित्रकला का केंद्र पाटनगढ़ गांव है और ये पाटनगढ़ जो है ये डिंडौरी में है, इसलिए कभी-कभी इस चित्रकला को क्या भी बोल देते हैं, पाटनगढ़ चित्रकला भी बोल देते हैं। तो ये किसकी विशेषता है? ये गौंड जनजाति की विशेषता है। पद्मगुप्त धनंजय धान किस राजा के दरबार में थे? पद्मगुप्त जिन्होंने नवसहस्रांक चरित लिखा है, ध्यान रखना, बहुत जबरदस्त बुक है। पद्मगुप्त जो है वो प्रारंभ में राजा मुंज के दरबार में थे, पर जो नवसहस्रांक चरित किताब लिखी गई है ये सिंधुराज के दरबार में लिखी गई। सिंधुराज भाई थे राजा मुंज के, तो उनके दरबार में ये किताब लिखी गई थी। नवसहस्रांक उन्होंने जो टर्म यूज की है वो सिंधुराज के लिए की है। लेकिन ध्यान रखना, यदि हम बात करें धनंजय की, धानिक की, हलायुध की, अमित गति की, तो ये सभी मुंज के दरबार के कवि हैं। मतलब ये जो तीन जो नाम एक साथ आ गए हैं, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, वाक्पति मुंज। तो ये तीनों किसके दरबार में है? वाक्पति मुंज के दरबारी कवि थे। अगले पर चलते हैं। उदयपुर अभिलेख के अनुसार परमार वंश के किस राजा ने कलचुरी वंश के युवराज को पराजित करके त्रिपुरी पर अधिकार कर लिया था?
ये भी बागपति मुंज। बागपति मुंज ने एक जबरदस्त अटैक किया, ठीक, त्रिपुरी पर, जो कलचुरी कैपिटल हुआ करती थी, और वहां के राजा युवराज को हराकर कुछ समय के लिए उसने त्रिपुरी पर कब्जा कर लिया था। हालांकि बाद में जाके दोनों के बीच में संधि हो जाती है और बागपति मुंज ने त्रिपुरी एक बार फिर से कलचुरीज को सौंप दिया था। इसका आंसर क्या होगा? बागपति मुंज। ठीक, नेक्स्ट वन, और ये भी ध्यान रखना ये किसमें लिखा हुआ है? उदयपुर अभिलेख में, जो उदयादित्य का है। मालवा में स्वतंत्र मुस्लिम सल्तनत की स्थापना किसने की थी? 1400 में बहुत सारे क्षेत्रीय रा-, राज्यों की स्थापना हुई थी, जो छोटे-छोटे जो राज्य थे वो स्थापित हुए थे, और इसका सबसे बड़ा कारण था तेरह सौ अंठानबे में तैमूर लंग का भारत पर आक्रमण। तैमूर लंग ने जब सल्तनत पर अटैक किया तो सल्तनत काफी कमजोर हो गया, और जब तैमूर यहां से गया तो सल्तनत के अधीन जो छोटे-छोटे राजवंश थे उन्होंने एक-एक करके अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया था। और इसी क्रम में मध्य प्रदेश में भी एक राजवंश स्थापित हुआ था जो गौरी वंश के नाम से जाना गया, और इस वंश का जो संस्थापक था वो था दिलावर खां गौरी या हुसैन खां गौरी। 1401 में इस वंश की स्थापना, गौरी वंश की स्थापना हुसैन खां गौरी या दिलावर गौरी ने की थी, लेकिन दिलावर खां ने की थी। लेकिन इस व्यक्ति ने कभी भी राजा की उपाधि धारण नहीं की, मतलब एक सुल्तान की तरह इसने व्यवहार नहीं किया था। फिर इसका जो लड़का हुआ अलप खां, जिसे इतिहास में होशंग शाह के नाम से जाना गया, वो वास्तव में पहला सुल्तान माना जाता है मालवा में मुस्लिम सल्तनत का। अगला क्वेश्चन है, व्यंग्य विधा के साहित्यकार शरद जोशी का जन्म कहाँ हुआ था? शरद जोशी, मध्य प्रदेश ने दो बहुत महत्वपूर्ण व्यंग्यकार दिए हैं, ध्यान, एक हरिशंकर परसाई और दूसरा शरद जोशी। शरद जोशी का जो जन्म है वो 1931 में हुआ था उज्जैन में, और शरद जोशी की बहुत अच्छी अच्छी बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं हैं शरद जोशी, जैसे वो उनका ई, वो जीप पर सवार इल्लियां एक बहुत फेमस उनकी रचना है। इसके अलावा उनकी जो सबसे फेमस रचना है वो है राह किनारे बैठ, मैं मैं और केवल मैं, ठीक, अंधों का हाथी। तो बहुत अच्छी अच्छी रचनाएं दी हैं शरद जोशी जी ने। कहाँ हुआ था इनका बर्थ? उज्जैन में। अलाउद्दीन खां संगीत एवं कला एकेडमी कहाँ पर है? ये भोपाल में। जो अलाउद्दीन का संगीत एवं कला एकेडमी है ये भोपाल में है, लेकिन अलाउद्दीन खां का जो संगीत महोत्सव आयोजित होता है वो मैहर में होता है। ये आपको अंतर करना है, ध्यान रखना है। यहाँ पे एकेडमी की बात पूछी गई कि एकेडमी कहाँ पर है, तो एकेडमी तो भोपाल में है, महोत्सव लेकिन मैहर में होता है। शास्त्रीय गायन की प्रसिद्ध ध्रुपद गायिका असगरी बाई का संबंध किससे है? जो असगरी बाई हैं, असगरी बाई ये बिजावर में इनका बर्थ हुआ था, ध्यान रखना।
जो छतरपुर जिले में एक तहसील आती है बिजावर, और ये जो ओरछा दरबार था उसकी राज गायिका रही थी। जो ध्रुपद ध्रुपद की एक बहुत महान गायिका मानी जाती है। इन्हें मध्य प्रदेश सरकार ने तानसेन अवार्ड भी दिया था, जबकि भारत सरकार ने इन्हें पद्मश्री की उपाधि दी थी। तो चलिए ठीक है, पद्मश्री का सम्मान दिया था। तो ये छतरपुर से थी, छतरपुर का जो बिजावर है उससे संबंधित ये रही। कालिदास के किस ग्रंथ में अमरकंटक के सौंदर्य का चित्रण किया गया है? मेघदूतम। कालिदास का जो मेघदूतम है, इस ग्रंथ के बारे में भी आपको ध्यान रखना है कि कालिदास ने इसकी रचना विक्रमादित्य के दरबार में नहीं की थी, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में नहीं लिखा ये। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने इन्हें दूत बनाकर वाकाटक राज्य में भेजा था और वहां पर इन्होंने प्रवरसेन सेकंड के दरबार में ही मेघदूतम नामक किताब की रचना की थी। ये वाकाटक भी गए थे और ये कौंतल, कौंतल भी गए थे। और कुछ लोग ये कहते हैं कि इनका, वैसे तो इनके सात ग्रंथ हैं, लेकिन एक और ग्रंथ की चर्चा की जाती है, कौंतलेश्वर दौत, दूत, जो कौंतलेश्वर दूत है या दौत्य जो है वो इन्हीं की एक रचना मानी जाती है। अच्छा, मैंने पिछली क्लास में भी शायद आपको बताया होगा कि कालिदास के नाम का उल्लेख ऐहोल प्रशस्ति में हुआ है। रवि कीर्ति का जो ऐहोल अभिलेख है उसमें इनका नाम आया है। फिर मध्य प्रदेश का नृत्य सम्राट किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है कार्तिक राम को। मध्य प्रदेश में जो कथक नृत्य गायन शैली है, गम्मत जो है, तो उसके एक बहुत बड़े जो नर्तक हैं वो कार्तिक राम माने जाते हैं। कथक जो है वो मध्य, जो यूपी है, राजस्थान जो है और मध्य प्रदेश का भी कुछ भाग छत्तीसगढ़, तो यहाँ की एक प्रमुख नृत्य शैली रही है और शास्त्रीय नृत्य में इसे स्थान दिया गया। कथक का अर्थ ही होता है कथा, तो वो जो कथा पर आधारित होती है। कथक में चार बड़े बड़े घराने हुए हैं, जिनमें जयपुर, जिनमें सबसे फेमस तो लखनऊ घराना था जो वाजिद अली शाह का था, इसके बाद जयपुर घराना, फिर बनारस घराना और फिर रायगढ़ घराना। ये रायगढ़ घराना जो है ये असल में छत्तीसगढ़ में एक खैरागढ़ रियासत थी, तो उसके दौरान ये विकसित हुआ था। और यहाँ एक राजा थे चक्रधर सिंह, तो चक्रधर सिंह ने काफी प्रमोट किया था और उन्हीं के दरबार में थे कार्तिक राम। कहते हैं कि एक बार गुलाल की ढेरी पर कार्तिक राम ने डांस किया था, मतलब गुलाल की ढेरी बनी हुई थी और वो उन्होंने देखा नहीं था और उन्होंने उसको पहले पैर से ठोकर मारकर उसको फैलाया, नीचे नहीं देखा, लगातार वो डांस करते रहे। और कहते हैं कि जब उनका डांस खत्म हुआ था और जब फर्श पर देखा गया तो उसमें एक गज की आकृति आ गई थी, हाथी की आकृति आ गई थी। ये गज नृत्य के नाम से काफी फेमस हुआ। मध्य प्रदेश के नृत्य सम्राट कहे जाते हैं कौन? कार्तिक राम। लहंगी और दुलदुल घोड़ी नृत्य किस जनजाति से संबंधित है? ये ये सहरिया जाति का है। वैसे दुलदुल घोड़ी तो पूरे बुंदेलखंड में बहुत प्रचलन में है, विवाह के अवसर पर किया जाता है, बघेलखंड में भी हमें देखने को मिलेगा, पर सहरिया जाति के ये दोनों मुख्य नृत्य हैं। लहंगी राखी रक्षाबंधन के जस्ट बाद होता है, उसमें जो जवारे निकाले जाते हैं और ये ग्रुप डांस होता है, सर्किल में बना के किया जाता है। और दुलदुल घोड़ी भी, ये दुलदुल घोड़ी में थोड़ा राजस्थान टच है। कौन सी जनजाति करती है? सहरिया जनजाति करती है ये। नेक्स्ट वन, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा ठक्कर बापा पुरस्कार प्रदान किया जाता है। ठक्कर बापा ने ही आदिवासी शब्द दिया है, सबको पता होगा। तो जो आदिवासी समाज सेवा के लिए दिया जाता है ये ठक्कर बापा अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट वन कि मान कौतूहल के रचयिता कौन है? संगीत पर लिखी गई किताब है मान कौतूहल। मान कौतूहल की जो रचनाकार है वो मानसिंह तोमर है। मानसिंह तोमर अपने समय के बेहतरीन गायक थे और कहते हैं कि ये ध्रुपद लेकर आए थे। जो ध्रुपद गायन शैली है उसके प्रणेता कहे जाते हैं मानसिंह तोमर। वैसे एक औरंगजेब के बारे में बोला जाता है कि उसने ज्यादातर संगीत पर प्रतिबंध ही लगाया था, लेकिन संगीत की एक किताब है ये मान कौतूहल, इसका उसने फारसी भाषा में ट्रांसलेशन कराया था। उसके दरबार में एक फकीरुल्लाह थे, तो कहते हैं फकीरुल्लाह ने जो मान कौतूहल किताब है वो राग दर्पण नाम से फारसी भाषा में ट्रांसलेट भी की थी। ठीक, तो मान कौतूहल के रचयिता कौन है? मान सिंह तोमर। नेक्स्ट पर यदि हम चलें, कौन सी जनजाति अपने को धरती का पुत्र कहती है? बैगा जनजाति। बहुत महत्वपूर्ण जनजाति है, पूर्वी मध्य प्रदेश में पाई जाती है और बैगा जनजाति के लोग अपने आप को धरती पुत्र कहते हैं। सबने पढ़ा होगा, इनके जो मुख्य देवता हैं वो बूढ़ा देव होते हैं। बैगा दुनिया की सबसे गुदना प्रिय जनजाति मानी जाती है, ये भी ध्यान रखना इसके बारे में, तो जनजाति वाले टॉपिक में आप बहुत डिटेल में पढ़िएगा, टेंथ यूनिट है। माधव राव सप्रे पत्रकारिता संग्रहालय कहां पर स्थित है? ये भोपाल में स्थित है। 1984 में ये बनाया गया था, विजय दत्त ने इसकी स्थापना की थी। माधव राव सप्रे एक बहुत प्रसिद्ध साहित्यकार और पत्रकार रहे, साहित्यकार भी थे और पत्रकार भी थे। मध्य प्रदेश का एक दमोह जिला है, उसमें पथरिया तहसील है, तो पथरिया में इनका बर्थ हुआ था। और इनकी जो कहानी है ये भारत के पहले हिंदी कहानीकार माने जाते हैं माधव राव सप्रे। ठीक, तो कहां पर है ये पत्रकारिता संग्रहालय? भोपाल में। अगला है, इनमें से किस जनजाति के युवा ग्रह धूम कोठिया कहे जाते हैं? तो युवा ग्रह धूम कोठिया ये उरांव जनजाति के कहे जाते हैं। ये भी पूर्वी मध्य प्रदेश में पाई जाने वाली एक महत्वपूर्ण जनजाति है उरांव। इनके जो युवा ग्रह हैं वो धूम कोठिया कहे जाते हैं। जैसे आपने आ, ये जो गोंडों के हैं या जो मारिया जाति के हैं ये सब पढ़े होंगे, वैसे ही ध्यान रखना ये जो उरांव जनजाति है ये धूम कोठिया युवा ग्रह पाए जाते हैं इनमें। ठीक, मध्य प्रदेश में एकलव्य तीरंदाज एकेडमी कहां पर स्थित है? ये भोपाल में बनाई गई है 2013 में और यहाँ आर्चरी का प्रशिक्षण दिया जाता है। आपने मुस्कान किरार का नाम सुना होगा, जो ऐश्वर्य चौधरी हैं इनका नाम सुना होगा, ये बहुत अच्छे आर्चर हैं, तीरंदाज हैं। और ये जो मध्य प्रदेश में ये एकलव्य तीरंदाजी एकेडमी है ये कहां पर है? ये भोपाल में है, सॉरी जबलपुर में है। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट वन, एक टोकरी भर मिट्टी कहानी को हिंदी की पहली कहानी कहा जाता है, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? माधव राव सप्रे। अभी मैं डिस्कस कर रहा था इसको। इनकी जो कहानी है एक टोकरी भर मिट्टी, ये हिंदी की पहली कहानी मानी जाती है माधव राव सप्रे की। कभी क्वेश्चन आ जाए कि माधव राव सप्रे अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। मध्य प्रदेश में संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई है? अब संस्कृत विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश में दो जगह पर है। एक तो सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी है, मतलब केंद्रीय विश्वविद्यालय है जो भोपाल में है, और एक राज्य सरकार द्वारा बनाया गया विश्वविद्यालय है जिसका नाम है पाणिनि संस्कृत एवं वैदिक विश्वविद्यालय। तो ये कहां पर है? तो ये है उज्जैन में। तो अपन तो मध्य प्रदेश की बात करेंगे तो मध्य प्रदेश में संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई? ये पाणिनि के नाम से की गई है उज्जैन में। एक और चीज की यदि यहाँ पर सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी लिखा होता, केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय लिखा होता, तो फिर आप यहां पर भोपाल टिक करते। ठीक है, 38, 39 पर हम चलते हैं। ब्रह्म राक्षस किसकी रचना है? तो ब्रह्म राक्षस के जो रचयिता हैं वो हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। बहुत महत्वपूर्ण कवि और साहित्यकार रहे हैं गजानन माधव मुक्तिबोध, और इनकी एक बहुत फेमस रचना है जो आपको ध्यान रखना है। जो गजानन माधव मुक्तिबोध है, एक तो इन्होंने काठ का सपना लिखा है, फिर इसके बाद में इनका भूरी भूरी खाक धूल एक एक रचना इनकी ये है, और इनकी एक और बहुत महत्वपूर्ण रचना है चांद का मुंह टेढ़ा। हाँ, ये आपको ध्यान रखना है, चांद का मुंह टेढ़ा बेहद महत्वपूर्ण रचना है गजानन माधव मुक्तिबोध की। तो आपको ध्यान रखना है कि ब्रह्म राक्षस भी इन्हीं की एक रचना है। ब्रह्म राक्षस मतलब क्या होता है कि कोई ब्राह्मण जो अधर्म करता है, जो धर्म के अनुसार आचरण नहीं करता, जो अनैतिक गतिविधियों में प्रवृत्त रहता है, या हमने कहा कि जो राक्षसी गतिविधियों में इन्वॉल्व रहता है, तो उसकी मृत्यु के बाद में वो किसे प्राप्त होता है? वो ब्रह्म राक्षस योनि को प्राप्त होता है। ये कहानी है ब्रह्म राक्षस, और ये गजानन माधव मुक्तिबोध ने लिखी थी। 1942 का चीचली कांड इनमें से किस क्षेत्र में हुआ था? तो ये हुआ था नरसिंहपुर में। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 21 अगस्त 1942 में जो नरसिंहपुर जिले में गाडरवारा तहसील है, उसमें एक छोटा सा कस्बा है चीचली, तो वहां पर भी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था। वहां पर जो बाबूलाल थे और जो नर्मदा प्रसाद, उन्हें अरेस्ट कर लिया गया और उनके अरेस्ट में एक मार्च आयोजित किया गया था शांतिपूर्वक, लेकिन पुलिस ने उसमें फायरिंग की थी और उसमें जो मनसाराम थे और गौरा देवी, तो उनकी मृत्यु हो गई थी। इस इतिहास में किस घटना के नाम से जाना जाता है? चीचली कांड के नाम से जाना जाता है। तो ये कहाँ हुआ था? ये गाडरवारा के पास में हुआ था, जो कि नरसिंहपुर जिले में आता है। ये गाडरवारा के पास में एक जगह है बरमान, जहां पर हर साल मकर संक्रांति में एक मेले का आयोजन होता है। तो एक बार किसी एग्जाम में पूछ लिया था कि बरमान का मेला कहाँ लगता है, तो ये नरसिंहपुर में लगता है। ठीक, नेक्स्ट वन, महू छावनी में विद्रोह कब हुआ था? ये विद्रोह हुआ था 1 जुलाई अठारह सौ सत्तावन में। नाम सुने होंगे कि वैसे मध्य प्रदेश में जो विद्रोह की शुरुआत है वो 3 जून अठारह सौ सत्तावन में हुई थी नीमच की छावनी से, और 1 जुलाई को ये इंदौर पहुंच गया था।
जो सादत खां हैं, जो अर्राव खां थे उसमें वंश गोपाल वगैरह, तो ये उसके जो है नेता रहे थे, उस विद्रोह के विद्रोही रहे थे, ध्यान रखिएगा। एक जुलाई अठारह सौ सत्तावन। इनमें से किसका पुराना नाम रामवन आश्रम है? जो सतना के पास में रामवन है वहां पर संग्रहालय है जिसे कहा जाता है तुलसी संग्रहालय। तो तुलसी संग्रहालय रामवन में है, पहले से रामवन आश्रम के नाम से जाना जाता था और ये सतना जिले में आता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तुलसी संग्रहालय। ठीक है, नेक्स्ट वन पर हम चले। मध्य प्रदेश का एकमात्र मंगलनाथ मंदिर कहां पर स्थित है? मंगलनाथ, आपने शायद इसकी कहानी सुनी होगी कि एकमात्र जो मंगलनाथ का टेम्पल है मध्य प्रदेश में वो उज्जैन में है, ये तो जनरली पता होना चाहिए। इसके पीछे जो पौराणिक कहानी है वो ये कहती है कि एक राक्षस था अंधकासुर नाम का, और भगवान शिव की उसने बड़ी भक्ति की, तो शिव ने, शिव तो तुरंत वरदान देते थे, तो शिव ने उसे वरदान दे दिया। उसने वरदान अमर होने का मांगा था और शिव, शिव ने ये तो नहीं दिया, लेकिन उन्होंने वरदान ये दिए, दे दिया था कि यदि कोई तुम्हें मारने की कोशिश करेगा और यदि तुम्हारी बूंद जमीन, जो सॉरी तुम्हारी रक्त की बूंद जमीन पर गिरेगी तो उससे कई राक्षस पैदा, मतलब जितनी बूंदें गिरेंगी उतने ही दैत्य पैदा हो जाएंगे राक्षस। तो कहा जाता है इसके बाद तो उसने अवंतिका में तबाही मचा दी, मतलब उज्जैन में तबाही मचा दी, सब त्राही त्राही कर उठे। सबने शंकर जी से आग्रह किया कि भाई इससे लड़ो, शंकर जी नाराज हो गए। शंकर जी जब उससे लड़ाई करने गए तो शंकर जी को काफी मशक्कत करना पड़ी। और ये बोला जाता है कि शंकर जी जब उससे लड़ रहे थे तो उनके जो पसीना गिरा तो पसीने में इतनी गर्मी थी कि जब वो जमीन पर गिरा तो जमीन दो फाड़ हो गई, उज्जैन की धरती दो पार्ट में डिवाइड हो गई। एक तो पृथ्वी ही रही, जो नया पार्ट बना वो बना मंगल, तो उसे मंगल ग्रह कहा गया और वो पृथ्वी से अलग हो गया। इसके बाद जब शंकर जी ने लड़ाई की और जब मारा अंधकासुर को, तो अंधकासुर के रक्त की बूंदें फिर पृथ्वी पर ना गिर के मंगल ने सोख ली। तो मंगल ने सोख ली तो चूंकि वरदान तो टेक्निकल है कि भाई धरती पर नहीं गिरना चाहिए, और इस तरह से अंधकासुर का अंत कर दिया था। लेकिन जो जो मंगल ग्रह है उसकी उत्पत्ति इसी घटना के बाद हुई, तो जिस जगह पर वो मंगल ग्रह की उत्पत्ति हुई उसके जस्ट ऊपर मंगल दिखाई देता है जो ग्रह है, और वहां पर एक मंगलनाथ का मंदिर बनाया गया था। और इसीलिए आप ध्यान रखना कि मंगल को रेड प्लेनेट कहते हैं, क्योंकि उसमें अंधकासुर का ब्लड मिला हुआ है, इसलिए वो लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। ठीक, तो आ, ये जो है ये मंगल की अपनी कहानी थी और ज्योग्राफी में हम कहते हैं उसे रेड प्लेनेट कहा जाता है। और ये मंगल ग्रह के बारे में बोला जाता है, कभी-कभी इसे शिव का ही रूप मान लेते हैं। मंगलनाथ मतलब कौन? भगवान शिव। और मंगलनाथ को शिव और पृथ्वी का पुत्र माना जाता है, ये भी कहीं कहीं प्रचलन में रहता है। और यहाँ पर पूजा, जिनकी कुंडली में मंगल का दोष होता है तो यहाँ पूजा कराई जाती है, ये प्रचलन में बहुत बड़े बड़ी हस्तियों ने यहाँ पूजा कराई थी। ठीक है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ चले गए हम, हाँ ये मंगलनाथ। पतंजलि संस्कृत संस्थान कहाँ पर है? तो पतंजलि संस्कृत संस्थान कहाँ पर है? भोपाल में। ये पतंजलि संस्कृत संस्थान जो स्कूलिंग है, तो स्कूलिंग में संस्कृत को प्रमोट करने के लिए मध्य प्रदेश का शिक्षा विभाग द्वारा स्थापित कराया गया है और स्कूलिंग से ही इसमें संस्कृत सिखाई जाती है। तो ये कहाँ पर स्थित है? ये भोपाल में स्थित है पतंजलि संस्कृत संस्थान। ध्यान रखना, जो पतंजलि संस्थान है वो भोपाल में और जो पाणिनि संस्थान है वो उज्जैन में। कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सोनागिरी मंदिर कहाँ पर है? दतिया में, बिल्कुल दतिया में है सोनागिरी के मंदिर। अशरफी महल कहाँ पर है? तो अशरफी महल है मांडव में, बिल्कुल है। गोविंद महल कहाँ पर है? रीवा, बिल्कुल गलत। गोविंद महल दतिया में। गोविंद महल को सतखंडा महल कहा जाता है। इस महल का निर्माण वीर सिंह बुंदेला द्वारा 1614 में कराया गया था। ये सात अलग-अलग खंडों में विभाजित है, इसलिए अपन इसे सतखंडा महल बोल देते हैं। और ये भारतीय आर्किटेक्ट का एक बहुत जबरदस्त एग्जाम्पल है। एक बार यूपीएससी ने ये क्वेश्चन पूछा था तो उन्होंने गोविंद महल नाम दिया था, इसे दतिया महल के नाम से, वीर सिंह देव महल के नाम से, सतखंडा महल, कई नामों से जाना जाता है। तो यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछा था कि भारतीय वास्तुकला का एक प्रसिद्ध एग्जाम्पल है गोविंद महल, वो कहाँ स्थित है? तो उन्होंने एक ऑप्शन एमपी भी दिया था, दतिया एमपी, और बाकी तो उन्होंने दूसरे स्टेट दिए थे। तो काफी सारे लोगों को उस समय ये पता नहीं था कि गोविंद महल कहा जाता है सतखंडा को, एमपी के भी बच्चों को। और ध्यान रखना ये रीवा में ना हो के कहाँ पर है, तो ये है दतिया में। जहांगीरी महल तो ओरछा में, जहांगीरी महल ओरछा के राजा वीर सिंह बुंदेला ने ही बनवाया था अपने मित्र जहांगीर के लिए। जहांगीरी महल आगरा में भी है, ये भी ध्यान रखना है, वो अकबर ने बनवाया था अपने लड़के जहांगीर के लिए। प्रख्यात गोविंद महल मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये अभी सीक्वेंस में अगला ही क्वेश्चन है, तो ये कहां पर आ जाएगा? दतिया में आ जाएगा। 46 47 निराला सृजन पीठ किस विश्वविद्यालय में स्थित है? जो निराला सृजन पीठ है ये बरकतुल्ला विश्वविद्यालय, जो भोपाल का बरकतुल्ला विश्वविद्यालय है वहां पर स्थित है, ध्यान रखना। विक्रम विश्वविद्यालय में तो प्रेमचंद विद्यापीठ है, जो मुंशी प्रेमचंद विद्यापीठ है, तो ये विक्रम विश्वविद्यालय में। दुर्गावती विश्वविद्यालय में सुभद्रा कुमारी चौहान पीठ है, खुद दुर्गावती की पीठ है, ठीक। इसके बाद में हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय, तो ये मुक्तिबोध पीठ, जो गजानन माधव मुक्तिबोध पीठ है वो कहाँ पर है? हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय में। और भी बहुत सारी पीठ है, जैसे परशुराम पीठ जो है वो जाना पाव में है इंदौर में। इसके अलावा जो जो ओंकालेश्वर है तो वहां पर जो आदिगुरु शंकराचार्य पीठ है, ऐसी बहुत सारी पीठ है। अब ध्यान कर लेना तैयार इसको, क्योंकि वो पूछ लेते हैं कई बार। मध्य प्रदेश में सांक सागर झील किस राष्ट्रीय उद्यान में है? इजी क्वेश्चन है, ये माधव राष्ट्रीय उद्यान में है, ठीक। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित में से किसने त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी? मैंने आपको बताया था कि जो गांगे देव का लड़का था कलचुरी शासक लक्ष्मीकर्ण, इसने त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी, इसने कलिंग विक्ट्री की थी, तो ये त्रिकलिंगाधिपति के नाम से जाना गया है। कौन, क्या होगा इसका आंसर? लक्ष्मीकर्ण, या इस इतिहास में कर्ण भी कहा गया। एक और बड़ी चीज कि बहुत सारे इतिहासकार इसे प्राचीन भारत का नेपोलियन भी कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना चूंकि mppsc का पेपर है। इनमें से कौन सा राज्य है है या डाहल के नाम से जाना जाता है? है है थे कौन? जो यदुवंशी हुए हैं, तो उसके बाद में जब ये वंश चलते गए तो अर्जुन के एक वंशज थे जिनका नाम था है है, ठीक, अर्जुन, सॉरी, अर्जुन के जो वंशज हैं वो पहले सहस्त्रबाहु, सहस्त्रबाहु हुए। सहस्त्रबाहु के जो पोते थे शायद वो है है थे। तो है है के जो वंशज थे उसके बाद जो हुए वो अभीर हुए। अभीर वंश भी अपन पढ़ेंगे इसके अंदर। तो आभीर का संबंध है है से था। आभीर के ही जो, जो संबंधी थे वो त्रिकुटक हुए हैं, और इन्हीं के जो आभीर त्रिकुटक वंश के जो, जो सक्सेसर हुए हैं वो हुए हैं कलचुरीज, ध्यान रखना। तो ये जो है है वंशी हैं, ये अपने आप को है है वंश किसे कहा जाएगा या डाहल वंश किसे कहा जाएगा, तो कलचुरी या जबलपुर का जो वंश है, जबलपुर में जो है इनकी जो राजधानी थी ये त्रिपुरी हुआ करती थी, त्रिपुर सुंदरी इनकी कुलदेवी हुआ करती थी। इस वंश के बारे में मैं अलग से लेक्चर बनाऊंगा, छोटे-छोटे जो वंश हैं मध्य प्रदेश के, तो इनको जरूर देखिएगा, काफी इंफॉर्मेटिव होंगे। और चूंकि mppsc में हिस्ट्री का पार्ट अलग से दिया है उन्होंने, तो मे बी पॉसिबल कि थोड़ा सा डेप्थ में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलिए, आज थोड़ा सा टेक्निकल इशू के कारण लेट शुरू हुआ है क्लास, तो इसलिए आज मैं 50 क्वेश्चन से डिस्कस कर रहा हूँ। इसका जो पार्ट बी होगा, सेकंड जो पार्ट होगा, वो मैं कल डिस्कस कर दूंगा। होपफुली इसमें आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मैं थोड़ा एक क्वेश्चन में कंफ्यूज हो गया था, आई थिंक जो, अ, अ, चंद्रशेखर आजाद का जो जन्म है वो 1906 में हुआ है। आप देखना, कंफर्म कर लेना एक बार, शायद वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई 1906 में हुआ है, ठीक, जुलाई तो कंफर्म है। अलीराजपुर में हुआ, उस समय झाबुआ हुआ करता था, भावरा में हुआ है। तो थोड़ा उस क्वेश्चन को एक बार आप टैली कर लेना। बाकी जो क्वेश्चंस हैं, जो, जो टेस्ट डिस्कशन है, ये आपके लिए काफी यूजफुल होगा, ठीक। चलिए ठीक है, कल मिलते हैं फिर से, इसका जो बचा हुआ पार्ट है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक। Okay, bye.